हेलो बच्चों, welcome to chemical science. और आज हमारा टॉपिक बच्चों addition to carbon carbon multiple bond, ठीक है। तो आज हम न्यू यूनिट स्टार्ट कर रहे हैं, तो उसका पहला लेक्चर है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। देखिए अब हमें बात करनी है बच्चों Carbon-Carbon Multiple Bonds की, ठीक है। और carbon carbon multiple bond means double bond और ट्रिपल बॉन्ड, यस। एल्कीन और एल्काइंस की बात यहाँ पे हम करने वाले हैं। बेसिकली मैं यहाँ पे आपके लिए एल्कीन लेंगे, ठीक है, हम लोग। चलिए देखिए, तो आपको सिंपल सी है, एडिशन रिएक्शंस आपको इसमें करनी है। और आपने बहुत पहले से एडिशन रिएक्शंस आपने पढ़ी हैं, आपको पता है मल्टीपल बॉन्डेड कंपाउंड जो होते हैं वो एडिशन रिएक्शंस देते हैं। कैसे देते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ। Let suppose ये रहा कोई मेरा मॉलिक्यूल, ठीक है, ये कोई एल्कीन मॉलिक्यूल है और इसमें बच्चों मैंने क्या कोई रिएजेंट ऐड करना है। आप जानते हो रिएजेंट के टू पार्ट्स होते हैं, एक होता है इलेक्ट्रोफाइल और एक होता है न्यूक्लियोफाइल, ठीक है। ये कोई मेरा रिएजेंट है और सिंपल रिएक्शन होती है, मल्टीपल बॉन्ड में से पाई बॉन्ड ब्रेक हो जाता है और एक साइड इलेक्ट्रोफाइल और एक साइड न्यूक्लियोफाइल आकर अटैच हो जाता है। लाइक ये रहा आपका इलेक्ट्रोफाइल और ये रहा आपका न्यूक्लियोफाइल। क्लियर हुआ? तो सिंपल सा, तो ये रहा आपका प्रोडक्ट, ठीक है। ये बहुत सिंपल चीज़ है, हमें एक्चुअली में इसकी मैकेनिज्म को पढ़ना है, ठीक है। हमें ये देखना है कितने टाइप से हो सकती है, है ना, कौन से मैकेनिज्म को फॉलो करती है। चलिए देखिए, तो ये रहा आपका जो रिएजेंट है, आपको पता है रिएजेंट टू पार्ट्स में है, एक है इसका इलेक्ट्रोफाइल इलेक्ट्रोफिलिक पार्ट और एक है बच्चों इसका न्यूक्लियोफिलिक पार्ट, ठीक है। ये रहा रिएजेंट के टू, टू पार्ट्स। अगर मैं इसकी मैकेनिज्म की बात करूं, यस, ये देखिए इसकी मैकेनिज्म, मैकेनिज्म बच्चों इसकी काफ़ी टाइप की हो सकती हैं, मतलब बेसिकली जो होती हैं वो तीन टाइप की हो सकती हैं, ठीक है। एक होती है आपकी इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन और एक होती है फ्री रेडिकल, ठीक है। तो फिलहाल मैं आपको तीनों दिखा देता हूँ, बट तीनों में से हमें जो करनी है फिर हम उसकी बात कर लेंगे। देखिए तो सबसे पहले जो मैकेनिज्म है बच्चों वो है हमारी इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन, ठीक है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन, यस। देखिए इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन मैंने क्यों कहा, आपको भी पता है, जब आपने अभी रिएक्शन देखा एग्जाम्पल में जब हमने पढ़ा बच्चों, तो उसमें आपने क्या देखा कि जब रिएक्शन हुई है ना, जब एडिशन हुआ तो इलेक्ट्रोफाइल का एडिशन भी हुआ, न्यूक्लियोफाइल का एडिशन भी हुआ, ठीक है। एडिशन तो दोनों का हुआ, ये रहा आपका प्रोडक्ट, है ना। अब मैं मैकेनिज्म को इलेक्ट्रोफिलिक कैसे कहूँगा और फिर उसी मैकेनिज्म को न्यूक्लियोफिलिक कैसे कहूँगा, जबकि प्रोडक्ट दोनों के सेम आएंगे, क्योंकि इलेक्ट्रोफिलिक भी आके अटैच होगा और न्यूक्लियोफिलिक भी आके अटैच होगा, ठीक है। तो बच्चों ये हम लोग डिसाइड करते हैं कि आपका जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है ना उसका नेचर कैसा है। लाइक ये देखिए, तो ये रहा मेरा कोई रिएक्टेंट मॉलिक्यूल, ये देखिए, ठीक है, ये क्या है आपकी एल्कीन है। और अब मैंने कहा इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन, तो इसको समझते हैं इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन कैसे है। देखिए ये रहा आपका इलेक्ट्रॉन, ये रहा आपका रिएक्टेंट मॉलिक्यूल जो आपको दिखाई पड़ रहा है इलेक्ट्रॉन रिच, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना, इलेक्ट्रॉन रिच कैसे है, क्योंकि इसके पास पाई इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, इसे बोलते हैं लूज इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, ये कह सकते हैं आप इसके पास। यस, ये लूज इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो होती है ये क्या होती है हमारी, इलेक्ट्रॉन रिच होता है मॉलिक्यूल, इसी की वजह से, है ना, क्योंकि ये क्या है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, पाई बॉन्ड में जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होती है आप जानते हो क्या होता है, पाई बॉन्ड बहुत लूजली हेल्ड होते हैं, उसमें इलेक्ट्रॉन जो है काफ़ी फ्री अमाउंट में टाइप रहते हैं, तो ओवरऑल मॉलिक्यूल जो है इलेक्ट्रॉन रिच हो जाता है, ठीक है। अब एक बात बताइए, ये रिएक्टेंट सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल जो है वो इलेक्ट्रॉन रिच है, और जो आपका रिएजेंट है उसमें आपके दोनों पार्ट हैं, इलेक्ट्रॉन रिच पार्ट भी है which is nucleophile, और इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट भी है, इसे आप बोलते हो इलेक्ट्रोफाइल। क्लियर, ठीक है ना। तो दोनों पार्ट्स उसमें अवेलेबल हैं। अब आपको ये चेक करना है कि आपके उन दोनों पार्ट में से जो सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल है पहले किसको अट्रैक्ट करेगा। यस, ये इलेक्ट्रॉन रिच है तो ऑब्वियस सी बात है इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट को अट्रैक्ट करेगा। तो सबसे पहले जो इसमें अटैक करेगी स्पीसीज, रिएजेंट का जो पार्ट इसमें अटैक करेगा वो है बच्चा हमारा electrophile, due to opposite charge, ठीक है। ये क्या है इलेक्ट्रॉन रिच और ये क्या है इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, ठीक है, this is electron deficient. Clear. तो रिएक्शन करते हैं। देखिए मैकेनिज्म के थ्रू जाना है तो मैं आपको पहले बताता हूँ स्टेप फर्स्ट में क्या होता है। सबसे पहले जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट पार्ट है ना, वो उसकी इलेक्ट्रॉन रिच जो सबस्ट्रेट है उसकी जो हाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है ना, लूजली हेल्ड इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, उसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी से ये इलेक्ट्रोफाइल जाके अट्रैक्ट हो जाता है और पहले किसी पोजीशन में आके नहीं अटैच होता है और डायरेक्टली सिर्फ आके इससे अट्रैक्शन से ऐसे टच हो जाता है, ठीक है। मतलब ऐसे पर्टिकुलर पोजीशन में वो आके नहीं सेट होगा, तो सिर्फ वो पहले क्या होगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की वजह से अट्रैक्ट होगा। देखिए कुछ इस तरीके से बताते हैं आपको, लाइक ये, और वो इलेक्ट्रोफाइल आके जो है यहाँ आके अटैच हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। ये रहा इसका इलेक्ट्रोफाइल, ठीक है। क्यों हुआ ऐसा, इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की वजह से, ठीक है। तो इसे हम लोग बोल देते हैं बच्चों pi complex, this is pi complex, ठीक है, पाई कॉम्प्लेक्स बन गया। क्या हुआ, इलेक्ट्रोफाइल इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज सिर्फ उसकी electron rich species electron rich part से आके अट्रैक्ट हो गई और आके डायरेक्टली उसके साथ आके अटैच हो गई है, ठीक है। पर्टिकुलर पोजीशन उसने अभी ऑक्यूपाई नहीं की है, ठीक है। तो मैंने उसको ऐसे ही बना दिया जैसे पाई कॉम्प्लेक्स। अब धीरे धीरे क्या करेगा नेक्स्ट स्टेप में, ये किसी एक पर्टिकुलर पोजीशन में आके अटैच हो जाएगा, ठीक है। वो किसी में भी हो सकता है, वो डिपेंड करेगा। तो फिलहाल के लिए कुछ ऐसा है लाइक this, जैसे मान लिया कि हमने किसी एक कार्बन में सपोज इस कार्बन में आके वो इलेक्ट्रोफाइल आके अटैच हो गया है लाइक दिस, ठीक है। अब भाई इस कार्बन में अगर देखो लेफ्ट वाले कार्बन में अगर इलेक्ट्रोफाइल अटैच हुआ है, इसका मतलब क्या रहा होगा कि लेफ्ट वाले कार्बन में माइनस चार्ज रहा होगा। यस, अब माइनस चार्ज कहाँ से आया, पाई इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हुए हैं, तो पाई इलेक्ट्रॉन जब शिफ्ट हो जाएंगे एक साइड, मतलब माइनस चार्ज करेंगे, तो ऑब्वियस सी बात है दूसरा कार्बन जो है वो क्या हो जाएगा, पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा। यस, जैसे पॉजिटिवली चार्ज स्पीसीज। क्लियर हुआ? तो ये इस रिएक्शन का इंटरमीडिएट है बच्चों, इसे हम लोग बोलते हैं कार्बोकेटायन, ठीक है। हमारा कार्बोकेटायन बन जाता है जिसे इंटरमीडिएट। क्लियर है? और कार्बोकेटायन की स्टेबिलिटी आप जानते हो, three degree is more stable than two degree and then one degree, ठीक है। तो इसी पर डिपेंड करेगा कि कौन से वाला कार्बोकेटायन ज़्यादा स्टेबल है, जिस जो कार्बोकेटायन ज़्यादा स्टेबल है उसके दूसरे वाले कार्बन वही कार्बोकेटायन फॉर्म होगा, ठीक है। मोर स्टेबल कार्बोकेटायन फॉर्म होगा, इसका मतलब जो इलेक्ट्रोफाइल है वो दूसरे वाले कार्बन में अटैच होगा। क्लियर हुआ? तो कुछ इस तरीके से हो गया। Then अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, आपको पता है कि इसका न्यूक्लियोफिलिक पार्ट भी है, वो आके इस कार्बोकेटायन को अप्रोच करेगा और आके डायरेक्टली वहाँ पे अटैच हो जाएगा। तो मैं इसको सिंपल वे में ऐसे दिखा देते हैं, लाइक देखिए अगर इलेक्ट्रोफाइल यहाँ अटैक हुआ है तो ये न्यूक्लियोफाइल दूसरी साइड आके अटैच हो जाएगा, ठीक है। ऐसा क्यों हुआ अपोजिट साइड, ये सारी बातें हम लोग डिटेल डिस्कशन जब करेंगे तो आपको बता, पता चल जाएंगी। फिलहाल बस आपको ये बताना था कि इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन की मैकेनिज्म है, ठीक है। तो पहला step electron rich substrate, electron deficient electrophile जो है वो क्या होगा, उससे आके डायरेक्टली अटैच हो जाएगा, ठीक है। पर्टिकुलर पोजीशन में नहीं होगा, सिर्फ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी से अट्रैक्ट हो जाएगा और पाई कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन करेगा। Then फिर पाई कॉम्प्लेक्स धीरे धीरे कहाँ इंटरमीडिएट कार्बोकेटायन में चेंज होगा और then carbocation में न्यूक्लियोफाइल का अटैक करके हम क्या कर लेंगे, पर्टिकुलरली पोजीशन में हम न्यूक्लियोफाइल को अटैच कर देंगे। Then ये आपका बच्चों क्या बन गया, product. This one is product. Clear हुआ? तो ये इसका मैकेनिज्म था। कैसा, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन। इलेक्ट्रोफिलिक कैसे, एडिशन दोनों का होता है, ऐसा नहीं कि अगर इलेक्ट्रोफिलिक है तो सिर्फ इलेक्ट्रोफाइल ही अटैच होगा, न्यूक्लियोफाइल नहीं होगा, है ना। अटैच दोनों होंगे, बस वो डिपेंड करता है कि पहले कौन सी स्पीसीज जो है सबस्ट्रेट को अप्रोच कर रही है, ठीक है। This is substrate molecule, है ना। तो सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल में पहले कौन सी रिएजेंट का कौन सा पार्ट आके उसको अप्रोच कर रहा है, तो उस पर डिपेंड करता है कि रिएक्शन का टाइप क्या होगा। क्लियर हुआ? Then second type की मैकेनिज्म देखते हैं, which is nucleophile, ठीक है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन। न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, ठीक है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन। अब आप समझ गए होंगे क्या होगा इस बार। अब न्यूक्लियोफाइल पहले अटैक करेगा आकर के, यस। देन देखिए ये रहा मेरा कोई रिएक्टेंट, ठीक है, सबस्ट्रेट कह सकते हैं, और अब मैंने अटैक करना है न्यूक्लियोफाइल का, ठीक है। न्यूक्लियोफाइल भी क्या है, रिएजेंट का पार्ट है, ठीक है, निगेटिव पार्ट, और ये इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज है, ठीक है। तो आप खुद ही समझ गए होंगे कि इलेक्ट्रॉन रिच मतलब हाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है इसमें, और ये क्या है इलेक्ट्रॉन, क्योंकि इसके पास भी माइनस चार्ज है, यस, है ना, माइनस निगेटिवली चार्ज स्पीसीज है, तो जितना इंटरेक्शन वहाँ पे था, अट्रैक्शन जो था, वो यहाँ पर होने वाला नहीं है। तो इसके लिए कुछ स्पेशल कंडीशंस होंगी जिसमें कि न्यूक्लियोफाइल आके आपका अटैच होगा, ठीक है। तो कंडीशन सिंपल से ये होती है कि आप इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को कम करिए, ठीक है, या किसी एक साइड को इसको अगर हमने, अगर मैं इस इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को, पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को किसी एक कार्बन की ओर मूव करवा दूं, शिफ्ट करा दूं, तो क्या होगा, दूसरा वाला कार्बन स्लाइटली पॉजिटिव हो जाएगा, यस, और उस स्लाइटली पॉजिटिव में आपका न्यूक्लियोफाइल आके अटैक कर सकता है, ठीक है। तो उसके लिए सिंपल सी बात है कि मुझे जिस साइड भी उसे अट्रैक्ट, अ, शिफ्ट करवाना है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को, पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को, वहाँ की साइड मुझे कोई इलेक्ट्रो, अ, कोई strong electron withdrawing group attach करना पड़ेगा, लाइक एन ओ टू। ये देखिए, ठीक है, आप जानते हो एन ओ टू क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, yes, this is electron withdrawing group, ठीक है, इसको ई डब्ल्यू जी बोलते हैं हम लोग। तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप मैंने लगा दिया, ये क्या करेगा, पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को शिफ्ट कर देगा, मतलब जो उस डेंसिटी को पोलराइज कर देगा, ठीक है, एक साइड को शिफ्ट कर लेगा, दूसरी साइड पॉजिटिव बन जाएगी और जिस साइड को शिफ्ट होगा वो स्लाइटली नेगेटिव बन जाएगी। तो दूसरी वाली साइड में आकर के क्या करेगा, आके अटैक करेगा न्यूक्लियोफाइल, क्योंकि वही क्या हो रही है, पॉजिटिव। कैसे देखो, नेगेटिव पॉजिटिव, क्यों हुआ नेगेटिव पॉजिटिव, सिर्फ इस एन ओ टू की वजह से, ठीक है। चलिए अब जब अटैच हो जाएगा, देखो कंप्लीटली अटैच होगा तो ऑब्वियस सी बात है फिर इस बॉन्ड की ब्रेकिंग हो जाएगी, है ना, ये, अ, लेफ्ट साइड में ब्रेक हो जाएगा। तो ब्रेक होने के बाद वो बन जाएगा नेगेटिव। तो देखिए कुछ इस तरीके से बन जाएगा, ये रहा वो कार्बन और ये रहा वो क्या आपका एन ओ टू, ठीक है, और ये रहा आपका इसमें negative charge, single bond C, C में क्या आ जाएगा पॉजिटिव, और पॉजिटिव में आके न्यूक्लियोफाइल आके अटैच हो रहा है, लाइक ये रहा आपका न्यूक्लियोफाइल। क्लियर हुआ, ठीक है ना। तो इसमें भी इंटरमीडिएट बना है, क-, जैसे आपकी पहले वाली में क्या बना था, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन में carbocation, but in nucleophilic addition में बच्चों हमारा बन जाता है क्या, कार्बोएनायन, ठीक है, दिस इज कार्बोएनायन, ठीक है, निगेटिवली चार्ज कार्बन जो है कार्बोएनायन। इसकी स्टेबिलिटी का ट्रैक जस्ट इसका रिवर्स होता है, क्या होता है बताइए, 1 degree then 2 degree and then 3 degree, ठीक है। ये छोटी चीज़ें हैं जो आप एलिमेंट्री क्लासेस में पढ़ चुके हैं।
क्लियर हो गया? तो ये रहा, ठीक है। देन अगले स्टेप में आपको पता है क्या होगा, यस, अब इसमें क्या हो जाएगा, नेगेटिव चार्ज स्पीसीज है, आप इसमें चाहो तो अपने इलेक्ट्रोफाइल वाले पार्ट को ले आएंगे और आकर अटैच करा लेंगे, सिंपल सी बात है, है ना, प्रोडक्ट बन जाएगा। अगर चाहो बनाना तो मैं आपको बना के यहाँ पे दिखा देता हूँ, देखिए कैसे बनेगा। यहाँ पर आपका कौन है, एन ओ टू, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, इलेक्ट्रोफाइल, क्योंकि नेगेटिव चार्ज स्पीसीज है। देन यहाँ ये है आपका बच्चों न्यूक्लियोफाइल, ठीक है। तो ये रहा बच्चा आपका इसका प्रोडक्ट। क्लियर, ठीक है ना, समझ में आ गया। तो ये रहा इसका प्रोडक्ट। तो दो टाइप की रिएक्शंस आपने देखी, इलेक्ट्रोफिलिक, इलेक्ट्रोफिलिक क्यों, क्योंकि पहले इलेक्ट्रोफाइल अट्रैक्ट हुआ, न्यूक्लियोफिलिक क्यों, क्योंकि पहले न्यूक्लियोफाइल अट्रैक्ट हुआ, ठीक है। इलेक्ट्रोफाइल जो अट्रैक्शन है, अट्रैक्ट हो रहा है इलेक्ट्रोफाइल, वो मोर इजी है बिकॉज सबस्ट्रेट आपका इलेक्ट्रॉन रिच है और रिएजेंट का जो पार्ट अटैच हो रहा है वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, यस, तो प्रॉपर इंटरेक्शन होगा। बट न्यूक्लियोफिलिक वाले में ऐसा नहीं होगा। न्यूक्लियोफिलिक में क्या होता है, पहले आपको इसमें कोई इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अटैच करना पड़ेगा जो उसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को पार्शियली पोलराइज कर देगा, एक साइड को शिफ्ट कर लेगा। देन सेकंड स्टेप में आपका न्यूक्लियोफाइल आके अटैच होगा और कार्बो एनायन इंटरमीडिएट बनेगा, है ना। देन उसके बाद आपका फिर फा-, सेकंड पार्ट में, सेकंड स्टेप में इलेक्ट्रोफाइल अटैच होगा और क्या बना लेगा, प्रोडक्ट बना लेगा। क्लियर हुआ? ठीक है, चलिए अब देखते हैं थर्ड वाला पार्ट, इसकी फ्री रेडिकल मैकेनिज्म। देखिए अब हम थर्ड टाइप की मैकेनिज्म लेते हैं, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म, ठीक है। तो थर्ड टाइप का है, पहला आपने इलेक्ट्रोफिलिक देखा, सेकंड आपने न्यूक्लियोफिलिक देखा, and then third one is free radical mechanism, ठीक है, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म। देखिए अब फ्री रेडिकल मैकेनिज्म में क्या होगा आपको पता है, उसमें पहले आपको रेडिकल जनरेट करने पड़ते हैं, ठीक है। तो हम सिर्फ सेकंड स्टेप की बात करेंगे जो ये रहने वाला है। ये रहा मेरा इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज, मतलब एल्कीन, मतलब सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल, और इसमें मैं अटैक कर रहा हूँ किसी रेडिकल का, ठीक है। और आप इस बात को बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि एक रेडिकल जो होता है वो दूसरे बॉन्ड को भी रेडिकली क्लीव कर देता है, ठीक है, रेडिकली ब्रेक कर देता है। तो क्या बनेगा देखिए, अब सपोज इसका जो पाई बॉन्ड है वो रेडिकली ब्रेक होगा लाइक दिस, ठीक है। आप जानते हो रेडिकली ब्रेक होने को हम सिंगल हेडेड एरो से शो करते हैं। तो कुछ इस तरीके की स्पीसीज नज़र आएगी। देखो एक रेडिकल ये बन गया और एक रेडिकल इस वाले कार्बन में बन गया, ठीक है। और वो कार्बन का रेडिकल जो है क्या करेगा, इस ए के रेडिकल से कंबाइन हो जाएगा, मीन्स ये रहा आपका ए। क्लियर हुआ? तो क्या बन गया यहाँ पे इंटरमीडिएट जो बनता है बच्चों हमारा, क्या बनता है, radical, free radical, this is free radical intermediate, ठीक है, फ्री रेडिकल इंटरमीडिएट। और इसकी जो स्टेबिलिटी होती है वही बच्चों एज लाइक कार्बोकैटायन होती है। वो क्यों होती है? क्योंकि रेडिकल भी ये क्या होती है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज होती है ना। देखिए आप काउंट करिए इस वाले कार्बन में जिसने रेडिकल बनाया है उसके पास कितने का, कितने इलेक्ट्रॉन हैं उसकी वैलेंशियल में, एक बॉन्ड, दो इलेक्ट्रॉन, दो बॉन्ड फोर हो गए और थर्ड बॉन्ड में मिला के सिक्स इलेक्ट्रॉन हो गए और एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, इसको हम सेवन्थ इलेक्ट्रॉन हो गया। तो ओवरऑल हमारे पास सेवन इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है। यस, सेवन इलेक्ट्रॉन स्पीसीज का मतलब हो गया ये क्या है, आपकी इंटरमीडिएट भी हो गई है क्योंकि अनस्टेबल है, इंटरमीडिएट है और फ्री रेडिकल है तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट भी है क्योंकि सेवन इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है। और इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट के लिए आपको जानते हो ना three degree then two degree then one degree. Clear हुआ? अब आप चाहो तो नेक्स्ट स्टेप में हम इसको ऐसे कुछ मूव करा सकते हैं, लाइक आपकी मर्जी, अगर आप दूसरा रेडिकल से कंबाइन करना चाहते हो तो आप डायरेक्टली करा सकते हो, अदरवाइज ये रेडिकल चेन रिएक्शन चलती रहती है। इसको प्रोपगेशन स्टेप बोलते हैं, आपने प्रीवियस क्लास में इसको अच्छे से पढ़ा है, ठीक है। फाइनली अगर आप चाहो तो फिर भी प्रोडक्ट बनाना, तो लाइक मैं प्रोडक्ट यहाँ पे बना देता हूँ, जैसे यहाँ पे ए लगा दिया और सपोज यहाँ पे आप बी लगा दीजिए या ए लगा दीजिए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। वो डिपेंड करता है रिएक्शन के, रिएक्शन कौन सी हो रही है। क्लियर हुआ? तो आपने देखा कि तीन टाइप की मैकेनिज्म हमारी है और हमारे सिलेबस में सारी हमें पढ़नी है। तो इसमें से जब हम फर्स्ट मैकेनिज्म पढ़ेंगे बच्चों, वो हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन, ठीक है। तो एक तरीके से हमारा सिलेबस भी हो गया है। अब इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है, इसकी मैकेनिज्म, उसकी स्टीरियो केमिस्ट्री, है ना। तो स्टीरियो केमिस्ट्री इसकी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्वेश्चन ज़्यादातर स्टीरियो केमिस्ट्री वाले पार्ट से ही पूछे जाते हैं। क्लियर हुआ? तो ये हमारा इंट्रोडक्शन था। आपने देखा कि Carbon-Carbon Multiple Bond में एडिशन कैसे कैसे हो सकता है, ठीक है, कौन सी मैकेनिज्म को फॉलो करेगा, वो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन को फॉलो कर सकता है एंड न्यूक्लियोफिलिक एडिशन को फॉलो कर सकता है और फ्री रेडिकल एडिशन को भी फॉलो कर सकता है। तीनों के हमने इंटरमीडिएट देखे, तीनों के हमने प्रोडक्ट देखे। क्लियर हुआ? अब बच्चों नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं और नेक्स्ट क्लास में हम लोग पर्टिकुलर अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। ओके।